नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech sureshchand में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे new launch Bajaj Maxima E tech cargo rickshaw के प्राइस, फीचर और स्पेसिफिकेशंस के बारे में। साथ ही आप जानेंगे यह auto rickshaw कब, कहां और कितने का मिलने वाला है, जिसका आप लोगों को एक लंबे समय से इंतज़ार था। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट्स में बताएं आप इसे कहां और किस शहर में लेना चाहते हैं। आइए सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों इसके ओवरऑल लुक के बारे में। फ्रंट लुक इसका बड़ा ही शानदार और स्टाइलिश यहाँ देखने को मिल जाता है। फ्रंट में है बारह इंच के टायर, एक मेटल का mudguard with metal body, front में प्लास्टिक पैनल, दो हेलोजन हेडलैम्प, अपर साइड में रिफ्लेक्टर पट्टी, दो इंडिकेटर, एक लंबे चौड़ी विंडशील्ड, एक लॉन्ग वाइपर और साइड में दो एडजस्टेबल ग्लास यहाँ देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें दोस्तों इसके ड्राइवर कैबिन की, तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे खासे लेग रूम के साथ स्पेस देखने को मिल जाता है। एक comfortable driver seat, driver seat के नीचे ही ग्यारह दशमलव आठ किलोवाट आवर की एक बड़ी लिथियम आयन बैटरी लगाई गई है, जिसके साथ ऑनबोर्ड चार्जर भी मिल जाता है, जिसे आपको इधर उधर कैरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। साथ ही इसके साथ आर सी डी केबल जो कि लॉकेबल है यहाँ आप लोगों को मिल जाती है, जिसे आपको खोने का भी डर नहीं है। साथ ही इस गाड़ी को आप फास्ट चार्जिंग के जरिए साढ़े चार घंटे में चार्ज कर सकते हैं, जिसके जरिए आप करीब करीब एक सौ अठहत्तर किलोमीटर की रेंज प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। टॉप स्पीड की अगर बात करें तो दोस्तों इसमें पैंतालीस किलोमीटर पर आवर की आपको टॉप स्पीड यहाँ देखने को मिल जाती है। मोटर की अगर बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको advance P M S motor दी गई, जिससे कि पावर की कम खपत होती है और ज़्यादा लंबी रेंज मिलती है। साथ ही इसमें टू स्पीड ट्रांसमिशन मिल जाता है दोस्तों, जो कि हर सड़क पर बेहतर किलोमीटर और बेहतर ग्रेडेबिलिटी आप लोगों को प्रदान करता है। ट्यूबलेस टायर होने के कारण दोस्तों आपको पंचर की परेशानी से मुक्ति मिल जाती है। साथ ही साथ कंपनी द्वारा इसमें छत्तीस महीने या फिर अस्सी हज़ार किलोमीटर की वारंटी भी आप लोगों को देती है। इस गाड़ी के साथ जी पी एस, म्यूज़िक, साथ ही साथ मेरा बजाज ऐप भी दिया गया है, जिससे कि आप अपने नियर बाई चार्जिंग स्टेशन का पता लगा सकते हैं। अब बात करें दोस्तों इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस करीब करीब साढ़े तीन लाख रुपए के आसपास आप लोगों को देखने को मिल सकता है। और अभी ये गाड़ी दिल्ली और दिल्ली के एन सी आर के जितने भी क्षेत्र हैं, यू पी, हरियाणा, राजस्थान आदि क्षेत्रों में आप लोगों को देखने को मिल सकती है। दूर दराज के क्षेत्र जैसे कि आसाम, कश्मीर जैसे क्षेत्रों में आने में अभी इसमें थोड़ा सा वक्त आप लोगों को देखने को मिल सकता है। अब बात करें डैशबोर्ड की, तो बहुत ही शानदार डैशबोर्ड यहाँ पर दिया गया है। साथ ही साथ एक हैंडल बार, जहाँ लेफ्ट हैंड पर डोमेस्टिक, न्यूट्रल, रिवर्स और इकोनॉमिक मोड देखने को मिल जाते हैं और राइट हैंड पर स्पीड मोड। साथ ही फ्रंट में ही आपको दो दो स्पीडोमीटर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें लेफ्ट साइड पर रीजनरेटिव ब्रेक और साथ ही साथ लाइट के ऑप्शन। वहीं आप राइट साइड में देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आप अपने फ्यूल रेंज आदि की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यही नीचे साइड में आप लोगों को वाइपर और बैकलाइट के ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ हैंड ब्रेक और फुट ड्रम ब्रेक भी सिस्टम यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। हिल होल्ड असिस्टेंट इसको ऊंचाई चढ़ने में मदद करता है। और गाड़ियों के मुकाबले इसमें एक लंबा व्हील बेस यहाँ आप लोगों को देखने को मिल जाता है। साथ ही इसके पेलोड कैपेसिटी करीब करीब नौ सौ किलोग्राम की यहाँ पर दी गई है। दोनों तरफ सेफ्टी डोर और पूरी बॉडी को मेटल से कवर किया गया है दोस्तों। अब बात करें इसके बैक साइड की तो दोस्तों दोनों तरफ दो दो टेल लैंप यहाँ देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ कंपनी की ब्रांडिंग और एक रिफ्लेक्टर पट्टी जो सुरक्षा के लिए यहाँ पर दी गई है। साथ ही दोनों तरफ इंडिपेंडेंट सस्पेंशन यहाँ दिया गया है। अब बात करें दोस्तों इसके डायमेंशन की तो इसकी लेंथ सोलह सौ पचास एम एम, विड्थ चौदह सौ पच्चीस एम एम में यहाँ देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की new launch Bajaj Maxima E tech electric three wheeler cargo rickshaw से जुड़ी हुई जानकारी। आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना। तो आज के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए इंतजार कीजिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।